फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपको मक्की के आटे की मठरी की रेसिपी बता रहा हूँ ये शाम की चाय के साथ बहुत सुन्दर गरमा गरम स्नैक्स है एक कप मकी काटा लिया हमने एक चुथाई कप मैदा तिल दो बड़े टीस्पून जीरा आधी चम्मच अजवायन आधी चम्मच काली मिर्च आधी चम्मच और नमक डालेंगा हम स्वादानुसार मैं डाल रहा हूँ आधी चम्मच इसको मिक्स कर लिए अब इसमें मिलाएंगे मोईन मोईन के मैंने एक चम्मच घी लिया है डालडा आप चाहें तो देशी घी भी ले सकते हैं पर डालडा घी का मोईन जादा अच्छ होता है अब इसको हम हाथ से मसल लेंगे मसल कर ये थोड़ा रंग चेंज कर देगा अब मैं गुंगने पानी से इस आटे को मल लूँगा हमने मठी बनानी है इसे थोड़ा सक्त आटा मलना है गुंगने हलका गरम पानी से इसलिए मलते हैं जिससे कि ये थोड़ा फूल जाए मक्की का आटा फूल जाता है इसमें ही मला जाता है गरम पानी में ही इसको मैं रख दूँगा आदे घंटे के लिए आदे गंटे बाद मैं अब इसकी छोटी छोटी इलोई बना कर मठ्री बना हुआ यह छोटे छोटे हम गोले तोड़ लेंगे इसके ऐसे गोला कर लिए थोड़ा प्रेस करें यह हतेली में ऐसे यह इस तरह से हम सारी मठ्री तयार कर लेंगे आप चाहें तो चकला बिलन भी यूज़ कर सकते हैं बनाने के लिए उसमें बहुत पतली बन जाएगी और करारी बनेगी मैं हतेली में इसलिए बना रहा हूँ यह मैं मठ़्ी बना रहा हूँ खस्ता इस सब तयार हो गई है अब गरम तेल हो गया है अब मैंने हाथ में तेल लगाया इस मठ्री को हलका सा और प्रेस कर दिया थोड़ा पतला करने के लिए और खौलते वे तेल में हलकी मीडियम आज पर इसको हमने डी फ्राइ करना है इस तरह से एक एक पेड़ा उठा कर मक्की का मैं ऐसे मठ्री बना कर गरम गरम तेल में डाल रहा हूँ हमें फ्लेम रखनी है मीडियम से लो मीडियम से लो का मतलब है मीडियम और लो के बीच में ये देखे सुनहरे लाल हो गई है ये तयार हो गई है मठ्री अब इनको हम जब सुब तल जाएंगी गरम गरम सर्व करेंगे चाय के साथ मैं और इस तरह मठ्री बनाई और इनको डे फ्राइ कर रहा हूँ सारी मठ्री तयार हो गई है आईए इसको गरमा गरम चाय के साथ सर्व करें बहुत सुन्दर बहुत जटपट रेसिपी है जब आपको चाय के साथ सर्व करनी हो आदे घंटे पहले आटा मलके रख दीजिए जिससे की जब आप इसको बनाए तो ये बहुत सुन्दर कंसिस्टेंसी हो इसकी कमेंट दीजिए आपको रेसिपी कैसे लगी अपने फ्रेंड्स में शियर कीजिए मेरा चैनल अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कीजिए उपर ये जो आपको दो बॉक्स दिखाई दे रहे हैं इनमें किसी एक को भी क्लिक करके मेरी ये प्लेलिस है और जादे वीडियो देख सकते हैं थैंक यू